हाय फ्रेंड्स, एक और बेहद इम्पोर्टेंट वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे glorious revolution को, और इस वीडियो में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि glorious revolution का ब्रिटेन में क्या प्रभाव रहा है, क्या हिस्ट्री रही है, क्योंकि glorious revolution एक ऐसी रेवोल्यूशन रही है जिसने ब्रिटेन की शासन व्यवस्था, ब्रिटेन की राजनीति और ब्रिटेन का इतिहास को पूरी तरह से परिवर्तित कर दिया था। तो चलिए इस रेवोल्यूशन को हम विस्तारपूर्वक समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके कंटेंट की। हम पहले बात करेंगे इसकी हिस्ट्री और इसके क्या कॉजेज रहे हैं। उसके बाद हम चर्चा करेंगे कि वास्तव में ये क्रांति क्या थी, इसका स्वरूप क्या था, और लास्ट में हम बात करेंगे इस क्रांति से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की। जब हम बात करते हैं glorious revolution की, तो इससे पहले हमें इसका कुछ इतिहास जानना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि बिना इतिहास जाने हम सीधा-सीधा glorious revolution को नहीं समझ सकते हैं। तो इसकी शुरुआत हम करते हैं मैग्ना कार्टा से। इंग्लैंड में जब मैग्ना कार्टा नहीं था, उससे पहले जो एब्सोल्यूट पावर थी वो राजा के पास थी, और जब मैग्ना कार्टा 1215 ईस्वी में इंग्लैंड में लाया गया था, उसके बाद ही राजा की जो एब्सोल्यूट पावर थी उसको चैलेंज किया गया था। 12 से 15 से लेके 1688 के काल को इंग्लैंड में संसद और राजतंत्र के मध्य शक्ति के लिए संघर्ष का युग कहा जाता है। तो अब हम बात करते हैं मैग्ना कार्टा की। ये कार्टा 1215 में लाया गया था और इसका पूरा नाम मैग्ना कार्टा लिबर्टेटम था, और इस कार्टा को चार्टर ऑफ लिबर्टी के नाम से भी जाना जाता है। दो बातें यहाँ पे बेहद इम्पोर्टेंट है जो आपको याद रखनी है, क्योंकि ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पहला, मैग्ना कार्टा लिबर्टेटम इसका पूरा नाम था और इसको चार्टर ऑफ लिबर्टी के नाम से भी जाना जाता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि इसी मैग्ना कार्टा की वजह से सबसे पहले राजा की जो एब्सोल्यूट पावर्स थी उसको चुनौती दी गई थी, और इस कार्टा को पहली बार जॉन किंग ने इंग्लैंड में लाया था, जिसका पूरी डेट थी 15 जून 1215 ईस्वी। और इसके बाद हुआ ये कि ब्रिटेन में जब भी राजा कोई टैक्स इम्पोज करता था या लगाता था तो इसको एक बैरन्स नामक की संस्था से परमिशन या आज्ञा लेनी पड़ती थी। इस तरह से मैग्ना कार्टा के द्वारा इंग्लैंड में पहली बार राजा की जो शक्तियां थी उसको सीमित किया गया था।
वहीं इंग्लैंड में पहली बार पार्लियामेंट, इलेक्टेड पार्लियामेंट की स्थापना बारह सौ पैंसठ ईस्वी को की गई थी, परंतु ये जो चुनी हुई पार्लियामेंट थी या फिर संसद थी इंग्लैंड में, ये आधुनिक संसद से पूरी तरह अलग थी, क्योंकि इसमें अभी भी लैंडेड इलीट, फ्यूडल नोबल्स और वेल्दी एरिस्टोक्रेट को ही जगह मिलती थी। आम लोगों को इस इलेक्टेड पार्लियामेंट में अभी तक कोई जगह नहीं मिलती थी। अब हम बात करते हैं इंग्लैंड के इतिहास में घटित एक बेहद इंपॉर्टेंट घटना जिसका नाम है War of Roses. House of Lancaster और हाउस ऑफ यॉर्क के बीच राजगद्दी के लिए हुए संघर्ष को ही सामूहिक रूप से वॉर ऑफ रोजेज का नाम दिया जाता है। इस वॉर में हाउस ऑफ लैंकेस्टर की जीत हुई और हेनरी सेवन को राजा बनाया गया और उनके राजा बनते ही ट्यूडर वंश का शासन इंग्लैंड में स्थापित हो गया। और एक याद रखने वाली बात यहाँ पे ये है कि एलिजाबेथ वन ट्यूडर राजवंश की अंतिम रानी थी जिन्होंने 1603 तक शासन किया। और इससे भी इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि इन्हीं के शासनकाल में 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई थी, लेकिन इनका कोई वारिस नहीं था, जिसकी वजह से इनके वंश का शासन खत्म हो गया और ट्यूडर वंश की समाप्ति के बाद जितनी भी सत्ता थी या फिर शक्ति थी वो स्टुअर्ट वंश के पास चली गई थी। इंग्लैंड में स्टुअर्ट वंश के पहले राजा जेम्स स्टुअर्ट बने, जिनको कि जेम्स वन के नाम से जाना गया। जेम्स वन के बाद इनके पुत्र चार्ल्स वन 1625 ईस्वी में इंग्लैंड के राजा बन जाते हैं, लेकिन 1640 ईस्वी में जेम्स वन का स्कॉटलैंड के साथ विवाद उत्पन्न हो जाता है और इस युद्ध से निपटने के लिए वे कर को बढ़ाने की मांग करते हैं, लेकिन पार्लियामेंट इससे काफ़ी नाराज़ हो जाती है, जिसकी वजह से पार्लियामेंट और राजतंत्र के मध्य वहाँ पर संघर्ष स्थापित हो जाता है और इसी की वजह से इंग्लैंड में 1642 ईस्वी में English Civil War शुरू हो जाता है। अब ये जानने की कोशिश करते हैं कि English Civil War क्या था। English Civil War की शुरुआत 1642 ईस्वी में इंग्लैंड में हुई थी और ये सोलह सौ उनचास तक चला रहा। अब हुआ क्या कि चार्ल्स वन जो कि राजा थे और पार्लियामेंट, उनके मध्य ये तनाव हो जाता है, तो इस युद्ध से निपटने के लिए चार्ल्स वन अपनी आर्मी को बनाते हैं जिसका नाम था कैवेलियर्स, और दूसरी तरफ पार्लियामेंट की भी एक आर्मी होती है जिसको कि राउंड हेड्स कहा गया, और इन दोनों के मध्य सिविल वॉर होता है। लेकिन इस सिविल वॉर में पार्लियामेंट की जीत हो जाती है और चार्ल्स प्रथम की पराजय हो जाती है, और इनकी पराजय के बाद चार्ल्स वन को फांसी दी गई थी और इंग्लैंड में पहली बार रिपब्लिक या फिर कॉमनवेल्थ की स्थापना की गई थी।
लेकिन सोलह ईस्वी में इंग्लैंड में पार्लियामेंट को पूरी तरह से डिसमिस किया जाता है और ओलिवर क्रॉमवेल को सत्ता दी जाती है। लेकिन वे इंग्लैंड में तानाशाह शासन स्थापित कर लेते हैं और इंग्लैंड के इतिहास में इसको डेस्पोटिक रूल के नाम से भी जाना जाता है। हालांकि सोलह में उनकी डेथ हो जाती है और उनकी डेथ के बाद इंग्लिश रूलिंग इलीट यह डिसाइड करती है कि इंग्लैंड में दोबारा से शांति एवं व्यवस्था बनाए रखने के लिए मोनार्की को स्थापित किया जाना बहुत ही अनिवार्य है। इसको देखते हुए पार्लियामेंट चार्ल्स वन के पुत्र चार्ल्स टू को शासन को करने के लिए बुलाती है और चार्ल्स टू 1660 से लेकर सोलह तक राज करते हैं। हालांकि सोलह में उनकी मृत्यु हो जाती है और उनकी मृत्यु बिना बारिश के होती है, जिसकी वजह से इंग्लैंड में फिर से शासन में अस्थिरता आ जाती है और एक नया मोड़ आ जाता है। अब होता क्या है कि चार्ल्स टू की मृत्यु के बाद जेम्स टू राजा बनते हैं और उनको राजा बनने में टोरी दल उनकी सहायता करते हैं। हालांकि जेम्स टू की डेथ के बाद उनकी पुत्री मैरी और एन्ने राजगद्दी का दावा करती है और दोनों ही वे प्रोटेस्टेंट है और उनके जो पति है वो भी दोनों प्रोटेस्टेंट है। हालांकि इंग्लैंड के लोगों ने यह सोचा कि जेम्स टू का शासन बहुत कम होगा और उसके बाद प्रोटेस्टेंट क्वीन राज करेगी। लेकिन 1688 में इंग्लैंड के इतिहास में एक नया मोड़ आ जाता है। जेम्स टू की दूसरी पत्नी मैरी बिट्राइस एक पुत्र को जन्म देती है और लोगों ने ये कभी नहीं सोचा था कि उनका एक पुत्र होगा और साथ में लोगों को यह भी आशंका हो गई थी कि अब इनके पुत्र को कैथोलिक बनाया जाएगा। लेकिन इस समय ब्रिटेन के इतिहास में एक लॉ था, जिस लॉ को लॉ ऑफ प्रीमोजेनेचर के नाम से जाना जाता था। इस लॉ की प्रमुख विशेषता ये थी कि इस लॉ के अनुसार मेल चाइल्ड को फीमेल से पहले राजगद्दी का अधिकार दिया जाता था। परंतु इंग्लैंड की पार्लियामेंट ने यह फैसला लिया कि जेम्स टू की प्रोटेस्टेंट पुत्री मैरी और उनके हस्बैंड विलियम ऑफ ऑरेंज को राजगद्दी के लिए बुलाया जाएगा और पार्लियामेंट ने वैसा ही किया और फाइनली इनकी जो पुत्री है जेम्स टू की मैरी और उनके पति विलियम ऑफ ऑरेंज को राजगद्दी पर बिठाया गया। दोनों वे प्रोटेस्टेंट थे और इस तरह से फाइनली 1215 से लेके 1688 तक जो ब्रिटेन के इतिहास में राजतंत्र और संसद के मध्य शक्ति एवं सत्ता के लिए संघर्ष चला आ रहा था वो खत्म हो गया था और अंततया इंग्लैंड में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की स्थापित हो गई थी। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब होता है सीमित शासन या सीमित सरकार, या इसका दूसरा अर्थ ये भी होता है कि मोनार्की जो है वो संविधान के अनुसार शासन करेगी। इंग्लैंड में 1688 में glorious revolution अंततया घटित हो गई और इंग्लैंड में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की स्थापित हो गई। लेकिन अब हम इसका नेचर देखते हैं, इसकी कुछ मुख्य बातें देखते हैं। तो जब ये घटना घट गई थी अर्थात glorious revolution हो गई थी, तो इंग्लैंड में जो मोनार्की के पास एब्सोल्यूट पावर होती थी वो ख़त्म हो गई और दोबारा कभी मोनार्की वहाँ की एब्सोल्यूट पावर प्राप्त नहीं कर पाई थी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये थी कि glorious revolution को रेवोल्यूशन ऑफ 1688 के नाम से भी जाना जाता है और इसको ब्लडलेस रेवोल्यूशन भी कहा जाता है, क्योंकि इस रेवोल्यूशन में खून का एक बूंद तक भी नहीं बही गई थी। दूसरा कि ये इंग्लैंड में 1688 से 1689 के बीच एग्जैक्ट डेट में घटित हुई थी। और एक और इम्पोर्टेंट बात यह है कि इस glorious revolution के बाद इंग्लैंड में कभी भी मोनार्की, कभी भी मोनार्की एब्सोल्यूट पावर प्राप्त नहीं कर सकी, बल्कि अगर हम आज भी इंग्लैंड में देखें तो मोनार्की को एज अ इंस्टीट्यूशन ही स्थापित किया गया है, उसके पास वास्तविक शक्तियां इंग्लैंड में अब नहीं हैं। और उसके बाद क्योंकि इंग्लैंड कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन गया था। तो ये थे glorious revolution के कुछ महत्वपूर्ण इवेंट्स। अब हम बात करते हैं लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्ट्स। तो जो glorious revolution की टर्म है इसको पहली बार सबसे पहले सोलह सौ उनसठ में जॉन हैम्पडन ने गढ़ा था, प्रतिपादित किया था। दूसरी इसकी इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस फ्रेज को बिंग हिस्टोरियन ने ब्लडलेस रेवोल्यूशन के रूप में गढ़ा है, यानी कि बिंग हिस्टोरियन ने इसको ब्लडलेस अर्थात रक्तविहीन क्रांति के नाम से संज्ञा दी है। इसकी एक और इम्पोर्टेंट बात ये थी कि कैथोलिक हिस्टोरियन ने glorious revolution को रेवोल्यूशन ऑफ 1688 के रूप में संज्ञा दी। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि Jhon Locke ने इस glorious revolution को एक उत्तम प्रकार की रेवोल्यूशन बताया, उन्होंने इसकी काफ़ी प्रशंसा की, काफ़ी सहारा। और क्योंकि Jhon Locke ने लिमिटेड गवर्नमेंट की बात की थी, उन्होंने लिमिटेड गवर्नमेंट की वकालत की थी और इस रेवोल्यूशन के द्वारा भी इंग्लैंड में पहली बार लिमिटेड गवर्नमेंट की स्थापना हो गई थी और जिसको कि कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की भी कहा गया। तब से लेके अब तक ब्रिटेन में इस तरह की जो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है वो स्थापित की गई है। तो ये थी एक बेहद इम्पोर्टेंट वीडियो।
जिसके द्वारा हमने जानने का प्रयास किया कि इंग्लैंड में किस तरह से glorious revolution हुई, उससे पहले किस तरह से वहाँ पर राजतंत्र और संसद के मध्य शक्ति एवं सत्ता के लिए संघर्ष चलता रहा, किस तरह से ब्रिटेन में सिविल वॉर हुआ और किस तरह से जो है जो है वहाँ पर जब glorious revolution आई तो उसका स्वरूप क्या रहा और उसके कुछ की पॉइंट्स क्या थे। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।